पठान फिल्म में 5 मिनिट में शारुखान पर भी भारी पड़ गए सलमान खान फिल्म में सलमान खान को देखर सिनेमा हॉल बन गया पूरा स्टेडियम जी यहां दोस्तों आकिर क्या है पूरा मामला जाने के लिए वीडियो को अंतक जरूर देखें दरसल दोस्तों आपको बता दे कि बॉल्यूट के किंग खान यानि की शारुखान काफी लंबे अरसे के बाद कल यानि की 25 जनवरी को उनकी फिल्म पठान सिनेमा घरों में रिलीज हो गई है और पठान फिल्म में वो च्यार साल बाद बड़े पर वापसी करते वे नजर आए शारुखान की इस वापसी के साथ उनके फैंस के अंदर अलगी क्रेज देखने को मिला जहां एक तरफ बॉल्यूट में बायकॉट का ट्रेंड बॉल्यूट को ले डूबा है वहीं दूसरी तरफ सारुखान के फैंस ने ये जिम्मा उठा लिया कि शारुखान की इस फिल्म को सुपर डूपर हिट करवाना है इसलिए इसको देखने के लिए लोग सुबत तीन बज़े से सिनमा घरों के आगे एकटा होना शुरू हो गए और फिल्म हाल के अंदर महौल पुरा जसनका था इसी के साथ बड़े परते पर शारुखान के साथ एंट्री होती है भाई जान यारी की सलमान खान की दोस्तो आपकी जानकरी के लिए बता दे कि सलमान खान ने इस फिल्म के अंदर एक 5 मिनट का केमियो किया है और इस केमियो में सल्मान खान टाइगर के लुक में नजर आए दरसल आपको बता दे कि ये दोनों ही फिल्में यसरास बैनर के तले बनी है ऐसे में सल्मान खान की आने वाली फिल्म टाइगर 3 की स्टोरी को इसके साथ लिंक कर दिया गया जिस अंदाज में उन्होंने शारु खान के साथ डायलोग बाजी की वहीं जिस अंदाज में उन्होंने फाइट की इन सारी चीज़ों ने सल्मान खान को शारु खान से ज़्यादा माचो बना दिया है रहे दोस्तों अगर आप लोगों ने फिल्म को देखा है तो आपका इस बारे में क्या कहना है कॉमेंट बॉक्स अपनी राहे जरूर लिखे हैं